फिल्म की कहानी शुरू होती है अमेरिका में और हम देखते हैं एक आदमी को जो कि एयरपोर्ट में जाता है। इसने एयरपोर्ट में वहां से गुजरना होता है जहां पे चेकिंग हो रही होती है। वहां पे ये तस्बीह पढ़ने लगता है कि फिर एयरपोर्ट वाला एक आदमी उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है। उस आदमी को एक जगह पे ले जाया जाता है और वहाँ पे उसकी और उसके सामान की तलाशी ली जाती है और ऐसी तलाशी ली जाती है मानो कि जैसे वो कोई मुजरिम हो। एयरपोर्ट वालों को इस आदमी के पास कुछ नहीं मिलता और दोस्तों इस आदमी का बोलने का अंदाज दूसरों से अलग होता है और इसकी चाल भी थोड़ी अलग होती है। वो एयरपोर्ट वाले इस आदमी के मजे ले रहे होते हैं। इस आदमी ने जाना होता है वाशिंगटन डीसी और इनकी तलाशी की वजह से वाशिंगटन डीसी की आखिरी फ्लाइट निकल गई होती है। एयरपोर्ट वाला इससे वाशिंगटन डीसी जाने की वजह पूछता है, जिसपे ये उन्हें बताता है कि इसने यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट से मिलना है और उससे कहना है कि my name is Khan and I am not a terrorist, यानी कि मेरा नाम खान है और मैं आतंकवादी नहीं हूँ। और इस पर वो एयरपोर्ट वाले खामोश हो जाते हैं। टेररिस्ट का मतलब होता है दहशतगर्द, आतंकवादी। यूनाइटेड स्टेट्स का प्रेसिडेंट यानी कि अमेरिका का प्रेसिडेंट। दोस्तों इस आदमी का नाम रिजवान खान होता है और ये एक मुसलमान होता है। अब ये बस स्टैंड पे जाके बैठ जाता है और बस का इंतजार करता है और ये अपनी डायरी में चीजें लिखता होता है। कहानी वक्त में पीछे आ जाती है जब ये एक बच्चा था। इंडिया में रिजवान के पापा एक वर्कशॉप में काम करते थे और वो रिजवान को पास वाले कबाड़ खाने में छोड़ देते थे। खराब चीजों की मरम्मत करना रिजवान को तब से आता होता है। रिजवान चाहे अब नॉर्मल होता है पर रिजवान की माँ को रिजवान से प्यार होता है। सन उन्नीस सौ तिरासी में हिंदू और मुसलमानों में दंगे हुए थे। गली में कुछ मुसलमान हिंदुओं के बारे में गलत बातें बोल रहे होते हैं। रिजवान उनकी बातें सुनता है और उनकी बातें खुद दोहराने लगता है। रिजवान की मामा रिजवान को ये बातें दोहराते हुए सुन लेती हैं और फिर वो रिजवान को समझाती हैं कि इस दुनिया में सिर्फ दो किस्म के इंसान हैं, अच्छे इंसान जो अच्छा काम करते हैं और बुरे इंसान जो बुरा। इससे रिजवान के मन में हिंदुओं के लिए नफरत पैदा होने से रुक जाती है। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना ताकि जब भी हमारी नई वीडियो आए तो आपको उसके बारे में पता चल जाए। रिजवान के स्कूल में रिजवान को बच्चे तंग करते होते हैं और फिर रिजवान की मामा रिजवान को एक मास्टर वाडिया नाम के आदमी के पास लेके जाती हैं और ये आदमी सख्त मिजाज का होता है। रिजवान अंग्रेजी बोलता है जिस पर मास्टर वाडिया इम्प्रेस होता है और वो फिर रिजवान को अपने पास पढ़ाता है। वक्त गुजरता है और रिजवान थोड़ा बड़ा होता है। जहाँ पे मास्टर वाडिया रहता होता है वहाँ पे एक दफा पानी ही पानी खड़ा होता है। वो रिजवान से छुट्टी करने के लिए कहता है, लेकिन रिजवान उस पानी में साइकिल चलाकर मोटर को चलाता है जिससे वहाँ का पानी बाहर निकलने लगता है और शाम होने तक वहाँ से पानी निकल चुका होता है। एक दफा इनके घर में औरतें रिजवान से अपनी चीजें ठीक करवाने आई होती हैं क्योंकि रिजवान को चीजों की मरम्मत करना आता होता है। रिजवान की माँ रिजवान से बहुत खुश होती हैं। रिजवान का एक छोटा भाई होता है जिसका नाम जाकिर होता है। रिजवान की माँ रिजवान पे ज्यादा ध्यान देती होती है और इस वजह से जाकिर को अपने बड़े भाई रिजवान से नफरत हो जाती है। फिर ये कहानी वक्त में आगे चली जाती है जब ये दोनों जवान हो चुके होते हैं। जाकिर अमेरिका जा रहा होता है, उसे एक यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप मिल गई होती है। इसकी माँ इससे कहती है कि तेरी बहुत याद आएगी बेटा, जिस पे जाकिर कहता है कि भाई से फुर्सत मिलेगी तब याद आएगी ना। और इस तरह जाकिर अपनी फैमिली छोड़ के चला जाता है और अमेरिका में जाकिर हसीना नाम की एक लड़की से शादी कर लेता है, लेकिन रजिया को अपने बेटे की याद आती होती है। जाकिर ने अपनी माँ को अपने पास अमेरिका बुलाना था, लेकिन ये होने से पहले ही रजिया की मौत हो गई और उन्हें दफनाने के वक्त में जाकिर इंडिया में होता है। फिर रिजवान अपने छोटे भाई के पास अमेरिका में आ जाता है, क्योंकि मरने से पहले इसकी माँ ने इससे वादा लिया था कि ये भी अमेरिका जाएगा। और ये होती है रिजवान की भाभी जिसका नाम होता है हसीना। हसीना यूनिवर्सिटी में साइकोलॉजी पढ़ाती होती है। हसीना पता लगा लेती है कि रिजवान को एस्पर्गर सिंड्रोम है, जिस वजह से रिजवान को नई जगहों से, नए लोगों से, तेज आवाजों से और पीले रंग से डर लगता होता है। हसीना रिजवान को एक कैमरा देती है जिससे रिजवान को ऐसे लगेगा कि जैसे वो टीवी देख रहा है और इस वजह से रिजवान को नई जगहों से डर नहीं लगेगा। वो रिजवान को एक जगह पे लेके जाती है जहाँ पे रिजवान जैसे और भी लोग होते हैं और वहाँ पे एक औरत बताती है कि रिजवान अपने जैसे दूसरों से बेहतर है। जाकिर एक डीलर होता है। जाकिर रिजवान को अपने ऑफिस में लेके आता है और वो रिजवान को ब्यूटी प्रोडक्ट्स बेचने का काम देता है। रिजवान पहले उन प्रोडक्ट्स को अपने ऊपर इस्तेमाल करता है, फिर वो उन प्रोडक्ट्स को बेचने निकलता है। एक दफा रिजवान को सड़क पार करनी पड़ जाती है क्योंकि क्रॉसिंग पीले रंग की होती है। रिजवान डर जाता है और वो सड़क के बीच में आके रुक जाता है। रिजवान के आसपास लोग आ जाते हैं, लेकिन फिर वहाँ पे एक लड़की आती है और रिजवान से ये कह के चली जाती है कि डरने में कोई बुराई नहीं है, बस अपने डर को इतना बड़ा मत बना दो कि तुम्हें आगे बढ़ने से रोक दे। रिजवान जब पीछे मुड़ता है तो उसे उस लड़की का चेहरा नहीं नजर आता। वो उस लड़की के पीछे सलून में जाता है और उस सलून में रिजवान उस लड़की को देखता है और इस लड़की का नाम होता है मंदिरा। रिजवान यहाँ अपने बारे में बताता है। यहाँ पे रिजवान अपने ब्यूटी प्रोडक्ट्स बेचता है। पैसे कमाने पर उसे खुशी होती है और उसे मंदिरा पसंद आ गई होती है। रिजवान उस सलून में बार बार जाने लगता है ताकि वो मंदिरा को देख सके। वो एक दफा मंदिरा के पास गुलाबी रंग का स्वेटर पहन के आता है क्योंकि उसने मंदिरा को गुलाबी रंग का स्कार्फ पहने हुए देखा था। वो ब्यूटी प्रोडक्ट्स भी बेच रहा होता है और फिर एक दिन वो मंदिरा से अपने बाल कटवाता है और बाल कटवाने के बाद वो मंदिरा से शादी करने का कहता है, जबकि मंदिरा को ये मजाक लगता है। मंदिरा का एक बेटा होता है जिसका नाम समीर उर्फ सैम होता है। दोस्तों, मंदिरा की 19 साल की उम्र में अरेंज मैरिज हो गई थी। अभी ये डिवोर्सी होती है, यानी कि अभी ये तलाक याफ्ता होती है। इसका पति एक लड़की के साथ ऑस्ट्रेलिया भाग गया था और इसके पति ने पिछले चार साल में एक फोन भी नहीं किया होता और ना ही सैम से बात की होती है। रिजवान मंदिरा से ये बातें बोलता है और फिर शादी करने का कहता है।
जाहिर है ये बातें सुनकर मंदिरा को अच्छा नहीं लगता और वो रिजवान से जाने के लिए कह देती है, लेकिन रिजवान वहाँ पे दोबारा से वापस आता है, पर क्योंकि मंदिरा के पास पीले रंग की चीज होती है, रिजवान उसे देखकर डर के वहाँ से भाग जाता है। फिर रिजवान के पास आती है मंदिरा और वो रिजवान से अच्छे तरीके से बात करती है। रिजवान उसे बताता है कि उसे पीला रंग पसंद नहीं है। ये दोनों साथ में वक्त गुजारते हैं और इनमें शर्त लगती है कि अगर रिजवान मंदिरा को इस शहर की कोई ऐसी जगह दिखा दे जो मंदिरा ने ना देखी हो तो मंदिरा उससे शादी करेगी। सैलून में सैम और रिजवान मंदिरा के पास आते हैं और मंदिरा रिजवान से सैम को अपने साथ एक जगह पे ले जाने के लिए कहती है। रिजवान सैम के साथ जाता है। वहाँ पे रिजवान एक गेम में हिस्सा लेता है। इस गेम में सामने पजल में छुपे जानवरों के नाम बताने होते हैं। सबसे ज्यादा नाम रिजवान बताता है, जिस पर इन्हें इनाम मिलता है। इसके बाद रिजवान में और सैम में दोस्ती हो जाती है और ये देखकर मंदिरा को खुशी होती है। रिजवान उस शर्त को जीतने के लिए मंदिरा को अलग अलग जगहें दिखा रहा होता है और ये एक दूसरे के करीब आने लगते हैं। कुछ दिनों के बाद रिजवान सुबह सवेरे मंदिरा के पास जाता है और उसे भगा के एक जगह पे ले आता है और रिजवान मंदिरा को ये नजारा दिखाता है जिसे देखकर मंदिरा हैरान रह जाती है और फिर वो रिजवान से शादी के लिए मान जाती है। जाकिर रिजवान को समझाता है कि मंदिरा हिंदू है और अगर रिजवान ने उससे शादी की तो जाकिर रिजवान से अपना राब्ता तोड़ देगा। लेकिन रिजवान को तो रिजवान की मामा ने समझाया था कि इंसान हिंदू या मुसलमान नहीं होता, इंसान अच्छा या बुरा होता है। और फिर रिजवान की मंदिरा से शादी होती है और रिजवान की भाभी हसीना भी उसकी शादी में आती है। रिजवान अपनी शादी होने पे खुश होता है। अब एक ही घर में पूजा की जाती और उसी घर में नमाज भी पढ़ी जाती। मंदिरा सैम को प्रसाद देती और रिजवान दम दुरूद पढ़ के सैम पर फूक मारता। मंदिरा मंदिरा खान के नाम से अपना एक सलून खोलती है। इनकी जिंदगी अच्छी चल रही होती है कि फिर एक दिन 9/11 वाले हमले की खबर मिलती है। ये दिन होता है 11 सितंबर 2001 का। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला होता है जो कि मुसलमान टेररिस्ट्स ने किया होता है। 9/11 में मरने वाले लोगों की याद में लोग इकट्ठे होते हैं। वो फायर फाइटर्स जो कि 9/11 के हमले में लोगों को बचाते हुए मारे गए, उनकी फैमिलियों के लिए रिजवान के पड़ोसी पैसे इकट्ठे कर रहे होते हैं, जिसके लिए रिजवान भी पैसे देता है। 9/11 के बाद अमेरिका में मुसलमानों की जिंदगी बहुत मुश्किल हो गई थी क्योंकि अमरीकी लोग मुसलमानों से नफरत करने लगे थे और तो और अमरीकी लोग मुसलमानों पर हमले करने लगे थे और उनका नुकसान भी करने लगे थे। कई अमरीकी मुसलमान अपने नाम बदलने लगे थे। मंदिरा और सैम के नाम के साथ खान लगा होता है। स्कूल की बस सैम को लेने के लिए रुकती ही नहीं। सैम को स्कूल में अजीब नजरों से देखा जाने लगा था और एक दफा तो वो जब अपना कैबिन खोलता है तो उसके कैबिन में से उसामा बिन लादेन की तस्वीरें गिरती हैं जो कि दूसरे बच्चों ने ही डाली होती हैं। मंदिरा का सलून चलना बंद हो जाता है और तो और कोई हसीना के सर से हिजाब उतार देता है और हसीना से अंग्रेजी में कहता है कि मेरे मुल्क से निकल जाओ। जाकिर हसीना से हिजाब ना पहनने के लिए कहता है क्योंकि अब अमेरिका में रहना तो है ना, और कहता है अल्लाह समझ जाएंगे मगर ये लोग नहीं। हसीना के साथ होने वाले इस हादसे पर मंदिरा और रिजवान इनसे मिलने आते हैं और जाकिर अपने भाई के गले लगकर रोने लगता है। मंदिरा अब एक नौकरी ढूंढ लेती है।
एक फैमिली रिजवान और मंदिरा की पड़ोसी होती है और इनके आपस में अच्छे ताल्लुकात होते हैं, लेकिन फिर मार्क अफगानिस्तान की जंग में मारा जाता है। मार्क को अफगानिस्तान में जंग में भेजा गया था। मार्क का बेटा रीस सैम का दोस्त होता है, लेकिन अपने बाप की मौत के बाद वो सैम से नफरत करने लगता है क्योंकि सैम के नाम के साथ खान लगा होता है और सैम के सौतेले पापा रिजवान मुसलमान होते हैं और रीस के पापा अफगानिस्तान में मुसलमानों के हाथों मारे गए होते हैं और उसके नए दोस्त भी बन गए होते हैं। रिजवान सैम को शूज ला के देता है और सैम उन्हें पहनता है। सैम रीस से बात करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन रीस उससे बात नहीं करना चाहता होता। रीस सैम पे गुस्सा करने लगता है कि फिर वो आ जाते हैं जो कि रीस के नए दोस्त बने होते हैं। बात बढ़ जाती है और वो सैम को मारने लगते हैं, जबकि रीस उन्हें रोक रहा होता है। उनमें से एक लड़का सैम को इतना जोर से फुटबॉल मारता है कि सैम दोबारा उठता ही नहीं। वो लड़के घबरा जाते हैं और फुटबॉल मारने वाला लड़का रीस को अपने साथ ले जाता है। अब सैम को लाया जाता है अस्पताल में, लेकिन सैम वहाँ पे मर जाता है। मंदिरा रिजवान को इस बारे में बताती है। वो अपने बेटे की लाश को देखती है और फिर वो अपने बेटे की लाश को गले लगाती है। इंस्पेक्टर बताता है कि सैम की मौत शायद एक मजहबी हमले की वजह से हुई, वो मुसलमान था इसलिए मारा गया। फिर मंदिरा वहीं पे जाती है जहाँ पे उसका बेटा मरने की हालत में मिला था। रिजवान वहाँ पे उसके पास आता है और मंदिरा उससे कहती है कि हमने उसे मार डाला, अगर मैंने तुमसे शादी नहीं की होती तो ये सब नहीं होता। मुझे कभी एक मुसलमान के साथ शादी नहीं करनी चाहिए थी। अगर सैम राठौड़ होता तो वो आज जिंदा होता, खान था इसलिए मर गया, तुम्हारे नाम की वजह से मर गया। मंदिरा रिजवान से जाने के लिए कहती है। रिजवान पूछता है कि वो वापस कब आए, जिस पर वो बातों बातों में कह देती है कि अमेरिका के प्रेसिडेंट से जाके क्यों नहीं कह देते कि मेरा नाम खान है और मैं टेररिस्ट नहीं हूँ, ताकि वो इन सबको बता सकें कि मेरा सैम एक टेररिस्ट बाप का टेररिस्ट बेटा नहीं था। जब ये कर लोगे तब वापस आना। रिजवान मेरा नाम खान है और मैं टेररिस्ट नहीं हूँ, इस बात को डायरी में लिखता है। वो शूज पहनता है जो उसने सैम को ला के दिए थे और अमेरिका के प्रेसिडेंट से मिलने के लिए निकल पड़ता है। दोस्तों, कहानी के शुरू में जो आपने इस कहानी का एयरपोर्ट वाला हिस्सा देखा था वो रिजवान के घर से जाने के बाद होता है। अब वक्त होता है फरवरी 2008 का। प्रेसिडेंट से मिलने के सफर में वो एक मोटल में पहुंच जाता है जो कि एक इंडियन का होता है। इसके मोटल में कोई गोरा पत्थर फेंक के वहां से भाग जाता है, जिस पे ये गोरे पे गोलियां चलाता है और रिजवान वहां से जाने लगता है। इस आदमी ने गुस्से में मुसलमानों के खिलाफ बहुत बातें बोल दी होती हैं। जब वो रिजवान को रोकता है तो रिजवान उससे कहता है, मेरा नाम खान है और मैं टेररिस्ट नहीं हूँ। रिजवान का ये सफर बहुत लंबा होता है और वो बिना रुके उस जगह पे जा रहा होता है जहाँ पे प्रेसिडेंट आ रहे होते हैं। दूसरी तरफ मंदिरा को अपने बेटे की याद आ रही होती है और वो अपने बेटे के कातिल के बारे में पता लगाने के लिए पुलिस स्टेशन भी जा रही होती है। रिजवान के पास पैसे खत्म हो जाते हैं, जिस वजह से वो पैसे कमाने के लिए सड़क की साइड पे एक बोर्ड लेके खड़ा हो जाता है जिस पे लिखा होता है करीबन हर चीज की मुरम्मत करवाएं। वो लोगों की खराब चीजों को ठीक करता और इसके लिए उसे लोगों से पैसे मिलते और तो और वो लिफ्ट भी लेता। रिजवान पैसे इकट्ठे करता है। रिजवान एक जगह पे जाता है जहाँ पे अफ्रीका के बच्चों की मदद के लिए पैसे देने पर प्रेसिडेंट के साथ खाना खाने का मौका मिलेगा। रिजवान यहाँ पे 500 डॉलर देता है, लेकिन ये मौका सिर्फ क्रिश्चियंस के लिए होता है, जिस पे रिजवान कहता है कि रख लो उनके लिए जो अफ्रीका में क्रिश्चियन नहीं है, और वो अपना सफर जारी रखता है। बस में रिजवान को एक जोड़ा मिलता है। रिजवान इनके साथ बैठा होता है कि वो नमाज पढ़ने के लिए जाने लगता है। वो लड़का कहता है कि नमाज जगह और लोगों को देख के पढ़ी जाती है, जिस पर रिजवान कहता है कि नमाज नियत से पढ़ी जाती है। रिजवान खुली जगह में नमाज पढ़ता है और लोग उसे देख रहे होते हैं। अब जून का महीना आ चुका होता है और रिजवान होता है वेलेमीना जॉर्जिया में। रिजवान के सामने एक बच्चा जख्मी हो जाता है और वो रिजवान से मदद मांगता है। रिजवान उसे उसके घर लेके जाता है और उस बच्चे की माँ रिजवान की शुक्रगुजार होती है। रिजवान कपड़े बदलता है क्योंकि उससे बदबू आ रही होती है। इस औरत का नाम मामा जेनी होता है। इनमें बातें होती हैं और मामा जेनी रिजवान से सैम के बारे में भी पूछती है। अगली सुबह विलेमीना वाले चर्च में जाते हैं। यहाँ पे इराक में मारे गए जवानों की याद में मेमोरियल सर्विस होती है और मामा जेनी सैम का नाम भी शहीदों में जोड़ देती हैं। रिजवान को यहाँ पे सैम के बारे में बोलने का मौका मिलता है और वो बोलता है और बताता है कि सैम सिर्फ उसका बेटा ही नहीं बल्कि सबसे अजीज दोस्त भी था और सैम को अपना इकलौता दोस्त बताता है। और ये सब हम होंगे कामयाब ये वाला गाना भी गाते हैं। दूसरी तरफ मंदिरा उसी पार्क में एक बोर्ड लेके जाती है जहाँ पे उसका बेटा मरने की हालत में मिला था। उस बोर्ड पे लिखा होता है छह महीने बिना इंसाफ के, यानी कि छह महीने गुजर चुके होते हैं लेकिन कातिलों का पता नहीं चला होता। रीस ये देख रहा होता है और वो सैम की मौत के बारे में खामोश होता है। पुलिस वाले भी अब सैम का केस छोड़ रहे होते हैं क्योंकि उनके पास देखने के लिए और भी केस होते हैं, लेकिन मंदिरा रुकने वाली नहीं होती। वो कागज छपवाती है जिसपे उसके बेटे की मौत के बारे में लिखा होता है और लिखा होता है कि ये किसने किया, और वो ये कागज लोगों को देने लगती है। रिजवान आ जाता है लॉस एंजलिस में क्योंकि वहाँ पे प्रेसिडेंट आने वाला होता है। वहाँ रिजवान एक मस्जिद में बैठा होता है। उसी मस्जिद में एक डॉक्टर बैठा होता है जिसका नाम फैसल रहमान होता है। ये वहाँ पे बैठे दूसरे मुसलमानों को भड़का रहा होता है और उन्हें जिहाद के लिए तैयार कर रहा होता है। रिजवान वहीं पे बैठा होता है और फिर वो बोलने लगता है। वो उस डॉक्टर की बातों को गलत बताता है जिस पर वो मुसलमान डॉक्टर से सवाल करने लगते हैं और डॉक्टर का काम खराब हो जाता है। अब रिजवान होता है यूसीएलए यूनिवर्सिटी में जहाँ पे उसके साथ साथ बहुत सारे लोग भी होते हैं। प्रेसिडेंट यहाँ पे आते हैं और रिजवान ऊंची आवाज में अंग्रेजी में कहने लगता है कि मेरा नाम खान है और मैं टेररिस्ट नहीं हूँ, लेकिन पुलिस वाले रिजवान को मार के गिरा देते हैं क्योंकि उन्हें गलत फहमी हो जाती है कि रिजवान एक टेररिस्ट है। ऐसा ही सही है क्योंकि रिजवान ऊंची आवाज में टेररिस्ट बोल रहा था। अब रिजवान को नजरबंद कर दिया जाता है। वो जेल में होता है जहां उसे नहीं होना चाहिए। रिजवान यहाँ पे पोटी भी नहीं कर सकता होता। उसके मुंह पर तेज रोशनी मारी जाती। कभी यहाँ पे बहुत गर्मी होती और कभी यहाँ पे बहुत सर्दी होती। वो रिजवान को नमाज का वक्त भी नहीं बताते होते।
जब भी रिजवान को डर लगता तो वो सजदा कर लेता और वो रिजवान से अलकायदा के बारे में पूछते और वो उन्हें यही बताता है कि वो अपनी बीवी के कहने पे प्रेसिडेंट से मिलना चाहता है और रिजवान से बात करने के लिए एक साइकेट्रिस्ट भी रखवाई जाती है। दोस्तों, जब यूनिवर्सिटी में प्रेसिडेंट आए थे तब वहाँ पे उसी यूनिवर्सिटी के दो स्टूडेंट भी थे। इस लड़के का नाम राज होता है और इस लड़की का नाम कोमल होता है। वो वीडियो बना रहे थे और उन्होंने रिजवान की भी वीडियो बना ली थी और उस वीडियो में रिजवान बोलता हुआ नजर आता है कि मेरा नाम खान है और मैं टेररिस्ट नहीं हूँ। और ये रिजवान को अपना प्रोजेक्ट बना लेते हैं। ये एक कंप्यूटर हैकर के पास जाके रिजवान की जानकारी निकलवाते हैं। कोमल और राज रिजवान वाले मामले के बारे में एक न्यूज वाले से मिलते हैं जिसका नाम बॉबी होता है और राज बॉबी को मना लेता है कि वो रिजवान की कहानी कवर करे और फिर रिजवान के बारे में न्यूज पे आ जाता है। बॉबी जाकिर और हसीना से भी न्यूज पे बात करता है। दोस्तों, रिजवान ने हसीना को कॉल की थी क्योंकि रिजवान ने एफबीआई वालों को डॉक्टर फैसल रहमान के बारे में बताना था। वो न्यूज पे इस बारे में बताते हैं और फिर बॉबी भी न्यूज में कहता है कि मैं टेररिस्ट नहीं हूँ। मंदिरा भी न्यूज पे ये देखती है और फिर वो रिजवान के बारे में पता लगाने के लिए कॉल करती है। जज रिजवान का एफबीआई को भेजा हुआ मैसेज सुनता है जिसमें रिजवान ने उस डॉक्टर फैसल के बारे में बताया होता है। वो साइकेट्रिस्ट रिजवान को बताती है कि रिजवान की कॉल की वजह से डॉक्टर फैसल रहमान पकड़ा गया। दोस्तों, डॉक्टर फैसल रहमान एक टेररिस्ट होता है और इसके साथ आठ लोग और पकड़े जाते हैं और फिर पंद्रह से भी ज्यादा दिन जेल में गुजारने के बाद रिजवान को आजादी मिल जाती है। पुलिस स्टेशन के बाहर कुछ लोग और बॉबी रिजवान का इंतजार कर रहे होते हैं। पुलिस स्टेशन में रिजवान को वो खुशबू आती है जो मंदिरा से आती होती है। वो पुलिस स्टेशन के दूसरे वाले रास्ते से बाहर निकलता है और उसे मंदिरा मिल जाती है, लेकिन वो मंदिरा से नहीं मिलता क्योंकि अभी उसका वादा पूरा नहीं हुआ होता। न्यूज पे रिजवान को देखकर दूसरे मुसलमानों में भी हौसला आ जाता है और अब वो अंग्रेजों की आंखों से आंखें मिला रहे होते हैं। हसीना भी वापस से हिजाब पहन लेती है। रिजवान अब मशहूर हो चुका होता है और वो बंदा जिसने रिजवान की जानकारी निकाली थी उसे अपने कंप्यूटर हैकर होने पे फख्र होता है। रिजवान को न्यूज से पता चलता है कि विलेमिना जॉर्जिया में बाढ़ आ गई है और वो फिर विलेमिना जॉर्जिया चला जाता है। वहाँ पे बहुत सारा पानी होता है और वहाँ पे बारिश हो रही होती है। वो चर्च में जाता है और वहाँ उसे मामा जेनी मिलती है। वो मामा जेनी की मदद के लिए ही आया होता है। वहाँ पे लोग बुरी हालत में होते हैं। चर्च पे बिजली गिरती है और चर्च की छत टूट जाती है। जाकिर ने राज को रिजवान के विलेमिना जाने के बारे में बता दिया था, इस वजह से वो और बॉबी भी विलेमिना में आ जाते हैं और चर्च में जाने पे वो देखते हैं कि रिजवान वहाँ पे मदद करवा रहा है चर्च की छत को ठीक करवाने के लिए और वो रिजवान के इस अच्छे काम के बारे में न्यूज पे बताता है और लोगों को इस बारे में पता चलता है। मंदिरा भी न्यूज पे ये देखती है एक बच्चा वहाँ पे मर जाता है और इस बारे में रिजवान कुछ नहीं कर सकता होता। फिर वो देखते हैं कि बाहर उनकी मदद के लिए कुछ लोग आए हैं जिनमें रिजवान का भाई और भाभी भी होते हैं।
वो सब यहाँ पे इनकी मदद करते हैं और इस वजह से मामा जनी रिजवान को गले लगा लेती हैं। इंडिया में भी लोग रिजवान को न्यूज पे देखते हैं और दूसरे मुसलमान इस बारे में जानने पर खुश होते हैं। रिजवान न्यूज पे बताता है कि वो अपनी बीवी के कहने पे प्रेसिडेंट से मिलना चाहता है और उन्हें बताना चाहता है कि मेरा नाम खान है और मैं टेररिस्ट नहीं हूँ। रीस रिजवान को न्यूज पे देखता है और फिर वो मंदिरा को सैम की मौत का सच बता देता है, जिसके बाद उन लड़कों को गिरफ्तार कर लिया जाता है जिनमें रीस भी होता है। मंदिरा रीस पर नरमी बरतने के लिए बात करती है क्योंकि रीस की माँ मंदिरा की दोस्त होती है। मंदिरा रीस की माँ का एक मैसेज सुनती है जिसमें वो मंदिरा से रिजवान के पास वापस जाने के लिए कह रही होती है। मंदिरा वहीं पे जाके गुब्बारे उड़ाती है जहाँ पे सैम मरने की हालत में पाया गया था और फिर मंदिरा रिजवान के पास जाती है, लेकिन वहीं पे डॉक्टर फैसल रहमान को चाहने वाला एक आदमी रिजवान को चाकू मार देता है। उस आदमी को पकड़ लिया जाता है और रिजवान नीचे गिर जाता है। रिजवान मरने से बच जाता है और आंखें खुलने पर उसके सामने मंदिरा होती है और इस तरह ये दोनों वापस से एक साथ हो जाते हैं। अस्पताल से बाहर आने पर रिजवान के सामने बहुत सारे लोग होते हैं। ये रिजवान के अच्छे कामों का नतीजा होता है। मंदिरा रिजवान के पास आ चुकी होती है, लेकिन अभी भी उसने प्रेसिडेंट से मिलना होता है। वो दोनों वहाँ पे जाते हैं जहाँ पे प्रेसिडेंट आने वाले होते हैं। वहाँ पे रिजवान के पास एक आदमी आता है। रिजवान के लिए रास्ता खोला जाता है और वो प्रेसिडेंट के पास आता है। दोस्तों, अमेरिका का प्रेसिडेंट बदल गया होता है और उसने रिजवान को टीवी पे देखा था, इसलिए उसे पहले ही पता होता है कि रिजवान ने उससे क्या कहना है और वो खुद रिजवान से कहता है कि तुम्हारा नाम खान है और तुम टेररिस्ट नहीं हो। और रिजवान सैम की तस्वीर दिखाता है और बताता है कि ये भी टेररिस्ट नहीं था। दोस्तों, उस एयरपोर्ट वाले ने रिजवान से कहा था कि प्रेसिडेंट को मेरी तरफ से हाउडी कहना और रिजवान प्रेसिडेंट को इस बारे में बताता है। रिजवान के साथ प्रेसिडेंट इज्जत से पेश आता है। मंदिरा रिजवान के साथ वापस से खुश होती है और प्रेसिडेंट से मिलने के बाद जब वो लोगों के बीच में से गुजर रहा होता है तब लोग उसके लिए तालियां बजा रहे होते हैं और इस तरह इस फिल्म का एंड होता है। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना ताकि जब भी हमारी नई वीडियो आए तो आपको उसके बारे में पता चल जाए। और अगर आपने इसी तरह की और वीडियोस देखनी है तो लेफ्ट या राइट जोन सी मर्जी वीडियो को क्लिक कर लो।